नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे तेलुगु मूवी ब्रो के बारे में। वैसे तो यह फिल्म 28 जुलाई को ही रिलीज़ हो गई थी, लेकिन तब यह केवल तेलुगु में रिलीज़ हुई थी, हिंदी में नहीं। लेकिन अभी इसे हिंदी सहित कई अन्य भाषाओं में डब करके नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ किया गया है। इसमें pawan kalyan, Priya Prakash, Brahmanandam आदि मुख्य भूमिका में देखने को मिल रहे हैं। कल ये फिल्म नेटफ्लिक्स के मूवी सेक्शन में टॉप टेन में ट्रेंड कर रही थी, तो मैंने देखने का निर्णय लिया। और सच कहूं तो मित्रों, मेरे लिए मेरा ये निर्णय एक भूल सिद्ध हुआ। मेरे दो घंटे व्यर्थ चले गए। फिल्म के बीच में कई बार मन हुआ कि छोड़ दूं, आगे नहीं देखूंगा, पर आप लोगों को अपना अनुभव बताना था तो बीच में छोड़ भी नहीं पाया। मित्रों, इस फिल्म की कहानी बहुत ही जानी पहचानी है। बॉलीवुड इस पर कई फिल्में पहले ही बना चुका है। 2005 में आई संजय दत्त और शाहिद कपूर की फिल्म लाइफ हो तो ऐसी, और 2022 में आई अजय देवगन और सिद्धार्थ मल्होत्रा की thank God की जो थीम है, बस उसी पर आधारित है ये फिल्म। एक ऐसा व्यक्ति जिस पर जिम्मेदारियों का बोझ है, वो अचानक मर जाता है, फिर उसकी आत्मा वापस से धरती पर आने की जिद करती है। फिर यहाँ आकर उसे वास्तविकता का एहसास होता है कि ये धरती लोक क्या है और किसी के आने जाने से दुनिया रुकती नहीं है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अंतर है। वो अंतर ये है कि बॉलीवुड की फिल्मों में कभी यमराज, कभी यमदूत तो कभी चित्रगुप्त को स्पष्ट रूप से दिखाया गया है, जो कि कहीं ना कहीं गलत है। आप इन देवी देवताओं को हंसी मजाक के लिए कैसे उपयोग कर सकते हैं? ये कहीं ना कहीं बहुसंख्यक समाज की आस्था पर चोट करने जैसा है। इसके विपरीत इस तेलुगु मूवी ब्रो के अंदर यमराज और चित्रगुप्त को स्पष्ट रूप से न दिखाकर समय को दिखाया गया है, मतलब कि टाइम को दिखाया गया है। ये टाइम ही है, समय ही है जो सब कुछ कंट्रोल कर रहा है। इसे आप एक काल्पनिक कैरेक्टर भी कह सकते हो। मित्रों, इस फिल्म में एक भी पात्र ऐसा नहीं है जिससे हम जुड़ाव अनुभव कर पाएं। यहाँ तक कि मुख्य पात्र जो मरकर धरती पर वापस आया है, उससे भी हमारा कोई लगाव हो ही नहीं पाता, क्योंकि कैरेक्टर डेवलपमेंट पर कोई ध्यान दिया ही नहीं गया है। पूरी फिल्म हमें बोर करती है और इसकी सबसे नेगेटिव बात यह है कि इसमें हर पाँच मिनट पर एक गाना डाला गया है। दो घंटे की फिल्म है और सात से आठ गाने हैं। पता ही नहीं चलता है कि फिल्म में गाने हैं या गानों में फिल्म। मैं तो आप सबसे यही कहूँगा कि मेरी गलती से आप सब सीख लीजिए और अपने अमूल्य दो घंटे बचा लीजिए। जहाँ तक फिल्म को रेटिंग देने की बात है तो मैं इसे दूंगा दस में से केवल एक सितारा। वैसे आपने भी भूलवश इसे देख ही लिया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अनुभव अवश्य बता दीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सियाराम, जय माँ भारती।